Good morning students, आज हम करने वाले हैं Name of the Days, यानि की दिनों के नाम तो अब हम इन्हें पढ़ते हैं और आपको भी साथ साथ में बोलना है और इन्हें याद करना है S-U-N-D-A-Y Sunday M-O-N-D-A-Y Monday T-U-E-S-D-A-Y Tuesday W-E-D-N-E-S-D-A-Y Wednesday T-H-U-R-S-D-A-Y Thursday T-U-E-S-A-T-U-R-S-A-T-U-R-S-A-T-U-R-S-A-T-A-Y Monday, सोमवार Tuesday, मंगलवार Wednesday, बुद्धवार Thursday, वीरवार Friday, शुक्रवार Saturday, शनीवार ठीक है? अब हम फिर से बोले? ठीक है तो है दिनों के नाम Name of Days Sunday, रवीवार Monday, सोमवार Tuesday, मंगलवार Wednesday, बुद्धवार Thursday, वीरवार Friday, शुक्रवार Saturday, शनीवार तो अब मैं आपसे कुछ कोशन पूछू या फिर पहले हम एक चीज और करते हैं हम इन्हें पहले बोलते हैं 1 Sunday, 2 Monday, 3 Tuesday, 4 Wednesday, 5 Thursday, 6 Friday, 7 Saturday तो कितने दिन होएं टोटल? हाँ, seven days ठीक है? अब मैं आपसे कुछ कोशन पूछ दियू अब मैं आपको अभी अभी काउंट करवाया, कितने दिन होते हैं? seven, there are seven days in a week एक हफते में साथ दिन होते हैं name of the days, name the days of the week मतलब जो एक week में, एक हफते में जो दिन आते हैं जितने भी उनके नाम बताने हैं अब हम बोले, साथ में, the days of the week are मतलब एक week में जितने दिन होते हैं, वे हैं Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday और Friday and Saturday ठीक है, children